हेलो एवरिवान, इट्स पारूल हेर और वेलकम तो मैं चैनल आज मैं बनाने वाली हूँ इजी फूल मून सेनरी वो भी ओयल पेस्टेल्स यूज़ करेके तो स्काई में कलर करने के लिए मैं ब्लू के सारे शेड्स और ब्लैक यूज़ करूँगी जबकि ओशिन में मैं अल्चा मेरीन ब्लू से आदा यूज़ करूँगी और बाकी ब्लू के शेड्स कम यूज़ करूँगी इसके बाद मैं ब्लैंटिंग के लिए टीशू पेपर यूज़ कर रही हूँ और मैं अच्छे से ब्लैंट कर दूँगी बाकी का प्रॉसर सब देखते रही है मून के शाइन शो करने के लिए मैं मून के आसपास वाइट कलर से हलके हाथ से शेडिंग करूँगी और बाद मैं इसको ब्लैंट कर दूँगी स्टार्स का इफेक्ट क्रियेट करने के लिए मैं एक पेंट प्रेश पे वाइट कलर लूँगी और दूसरे पेंट प्रेश पे टैप कर दूँगी इसके बाद मैं मास्किंग टेप रिमूव करके वाइट कलर करूँगी और इसके उपर ग्रे कलर से शेडिंग दे दूँगी इसके बाद मैं यहाँ पर प्रेश शिप ट्रॉ करूँगी और इसमें ब्लैक और ग्रे एक्रेलिक कलर्स कर दूँगी प्रेश शिप पर मैं रॉप्रेश शिप पर मैं रॉप्रेश कर दूँगी का इफेक्ट क्रियेट करने के लिए पैंसिल और पैन यूज कर रही हूं के लिए मैं रॉप्रेश कर दूँगी झाल झाल पेंटिंग फाइनली रेडी है तो आपको ये पेंटिंग कैसे लग रही है just do let me know in the comment section और इसके साथ आप मुझे next वीडियो के लिए suggestion भी देश सकते हैं बाकि अगर आप चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर दीजिए thanks for watching and stay tuned प्रोचिफ पेंटो और लाउनली रेश जानियो को ये रही है प्रोचिफ रही है झाल